यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ सीटू के महासचिव जोगिंद्र ने हमीरपूर में कहा कि वर्तमान केंद्र की सरकार देश में जो नवुदार की नीतियां लागू कर रही है उनसे केवल पूंजी पतियों को ही फायदा होगा और आम आदमी का गुजर बसर करना मुश्किल हो जाएगा उन्होंने साथ ही कहा कि देश में मोरी सरकार बनने के बाद किसानों की आदमत्या करने के मामलों में बेतहाश्व बढ़ोतरी हुई है साथ ही अब तक देश से करीबन एक करोड रोजगार समाप्त हो चुके हैं 23 मही को हमीरपूर में गांदी चौंक पे बहुत बिशाल रैली होगी जिसमें पूरे देश के पैमाने पर जितने भी बामपंथी संगठन है पुदी सरकार के चार साल पूरा होने पर और जिस तरीके की नीतियों ने अपनाई हैं उसके चलते देश में हर आधे गंटे के अंदर ये किसान आतम हत्या कर रहा है और कहीं रोजगार बचा नहीं है और पूरे देश के अंदर अर्थे वस्ता बहुत बुरे तरीके से असफल हो रही है और इन नीतियों के चलते जो जीवन की बुनादी जरूरते हैं अब नीजी हाथों में ठेके पर कंपनियों के हवाले किया जा रहा है झाल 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 झाल